डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बीए थर्ड सेमेस्टर के सोशोलॉजी यानी कि समाजशास्त्र के most important question and answer के बारे में। आज की इस वीडियो में जो क्वेश्चन है और उसका आंसर है वो आपके एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो बिना देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। और ख़ास बात यह है इस वीडियो की कि आप सभी को वही को सारे क्वेश्चन मैं बताऊंगा जिनके आने की संभावना सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो चलिए आज की इस वीडियो का जो सबसे पहला प्रश्न है वो ये है कि तलाक, जिसको हिंदी में बोला जाता है विवाह विच्छेद, क्या है। ये सारे क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण हैं। अब ये मत बोलिएगा कि ये पिछले साल के हैं, सीरीज के हैं, बुक के हैं, क्वेश्चन बैंक के हैं। मेन आपको जानना ये ज़रूरी है कि कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, कौन से आने की संभावना है, उनको तैयार करना है आपको। इससे नहीं मतलब कि क्वेश्चन कहाँ पे लिए गए हैं, कहाँ पे नहीं लिए गए हैं, ठीक है। एग्जाम के लिए आपके लिए महत्वपूर्ण होने चाहिए बस, ठीक है। चलिए तो इसका उत्तर लिखेंगे। सब लोगों को तलाक की परिभाषा अच्छे से मालूम है, लेकिन एक अगर स्टेप बाय स्टेप लिखना हो सेकेंड्स वाइज में तो कुछ इस प्रकार लिखेंगे कि विवाह विच्छेद से यानी कि तलाक से मतलब है पति पत्नी के वैवाहिक संबंधों का सामाजिक और कानूनी कानूनी रूप से समापन हो जाना, यानी कि जिस भी आप समाज सोसाइटी में जहाँ पर रह रहे हैं और साथ साथ में कानून के निगाह में आप लोग एक दूसरे से अलग हो जाना, ठीक है, यानी कि विवाह का जो संबंध है वो समाप्त हो जाना, ठीक है। हिंदू समाज में पति पत्नी के वैवाहिक संबंधों का विच्छेद अधार्मिक माना जाता है। मतलब कि हिंदू समाज में ये कहा गया है कि अगर पति पत्नी विवाह के बाद अलग हो रहे हैं तो ये धर्म के खिलाफ है, अधार्मिक माना जाता है। लेकिन कानून है, सिस्टम है, तो इसलिए इसको अप्रूवल भी दे दी गई है कि जो भी संतुष्ट नहीं है अपने वैवाहिक जीवन से और दोनों पक्ष संतुष्ट हैं, अलग रहना चाह रहे हैं, तो बेशक स्वतंत्र हैं, कानूनी रूप से वो लोग तलाक ले सकते हैं, ठीक है। और किन कारणों से विवाह विच्छेद आता है, किन कारणों से तलाक लिया जाता है, कोई कारण होगा ना तभी तो भाई कोई इंसान कहीं पर जाता है या फिर कोई गलत काम करता है या फिर विवाह विच्छेद कर लेता है या फिर अलग-अलग रहने की जो है इच्छा आ जाती है या फिर अलग-अलग रहने की कैपेसिटी आ, आ जाती है अंदर, तो उसके कुछ कारण होने चाहिए, ठीक है, और कारण होते भी हैं। तो पहला जो कारण है स्त्रियों की स्थिति सुधारने के लिए, दूसरी है सुखी दाम्पत्य जीवन के लिए, तीसरा है सामाजिक गतिशीलता बनाए रखने के लिए, ठीक है। विवाह विच्छेद की आवश्यकता निम्न कारणों से होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामाजिक, ठीक है, सामाजिक परिवर्तन में आर्थिक कारक का उल्लेख कीजिए, यानी कि समाज में जो परिवर्तन होते हैं, ठीक है, उसमें जो आर्थिक कारक होते हैं उसके बारे में लिखना है। ये भी क्वेश्चन हो सकता है कि सामाजिक परिवर्तन में आर्थिक कारक की जगह हो सकता है कि राजनीतिक कारक बताइए। ये फिर क्वेश्चन हो सकता है सामाजिक परिवर्तन में सामाजिक परिवर्तन में राजनीतिक, आर्थिक, ठीक है, सामाजिक, धार्मिक, इस तरीके के कारक पूछे जा सकते हैं। तो आप सामाजिक परिवर्तन में आर्थिक कारक के अलावा राजनीतिक कारक, धार्मिक कारक और सामाजिक कारक, ये भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन है और इसका उत्तर लिखेंगे ध्यानपूर्वक सुनिएगा कि सामाजिक परिवर्तन का प्रमुख कारण आर्थिक कारक है, यानी कि समाज में जो परिवर्तन होता है उसका मुख्य कारण आर्थिक कारक ही है। जब उत्पादन आ, का कार्य हाथ से किया जाता है तब सामाजिक संबंधों का स्वरूप सरल और परंपरावादी था। इसके बाद जब उत्पादन का कार्य मशीनों द्वारा होने लगा तब एक नए श्रमिक वर्ग का उदय हुआ जो अपने शोषण शोषण के कारण पूंजीपतियों से संघर्ष करने लगा। इससे सामाजिक ढांचे और सामाजिक संबंधों में व्यापक परिवर्तन हुए। अतः आज किसी भी दूसरे कारक की अपेक्षा आर्थिक कारक को सामाजिक परिवर्तन का अत्यधिक महत्वपूर्ण कारण माना जाता है। आप सभी को मालूम होगा कि पहले जितने भी कार्य किए जाते थे, ठीक है, आज से पंद्रह बीस साल पहले, पच्चीस साल पहले, ठीक है, बहुत ज़्यादा जो कार्य होते थे, जितने भी कार्य होते लगभग लगभग मैनुअल यानी कि मनुष्य के द्वारा किए जाते थे। लेकिन अब क्या हो गया, आप लोग जानते भी होंगे कि मशीन आ गई हैं, हर चीज़ काम करने के लिए मशीन आ गई। जैसे कि आपने देखा होगा कि पहले जो किसी चीज़ की खुदाई किया जाते थे तो मनुष्य खुद ही फावड़ा से करते थे, लेकिन अब क्या हो गया कि जेसीबी चल गई, पोकलैंड चल गई, ठीक है, तो इनके माध्यम से कार्य कर किया जाने लगा। पहले कोई चीज़ जाने के लिए इंसान, ठीक है, पैदल जाता था, लेकिन आजकल बाइक हो गई है, कार हो गई है। तो इसी तरह हर एक क्षेत्र में, ठीक है, जो चीज़ मैनुअल हुआ करती थी अब वो मशीनरी हो गई हैं, ठीक है। अब आप देखते हैं कि कोई ऐसे ऐसे रोबोट बन गए हैं कि वहाँ पर इंसान की ज़रूरत ही कम पड़ गई। अगर आप किसी बड़े रेस्टोरेंट पे, वीआईपी रेस्टोरेंट पे जाते हैं, देखे होंगे होंगे वीडियो वीडियोज में, तो आपको दिख देखने को मिला होगा कि वहाँ पर रेस्टोरेंट में इंसान का काम ख़त्म होने लगा। अब कोई भी सामान ऑर्डर करना, मंगाना है तो वो देखिए रोबोट लेकर आने लगा। तो इसी तरह हर एक क्षेत्र में मनुष्य का स्थान मशीन ले ले रहा है, ठीक है। तो वही चीज़ इसमें बताई गई है, तो आपको इसके बारे में अपने हिसाब से डिटेल में लिख सकते हैं, क्योंकि इसमें मनुष्य का जो काम है, यानी कि जो श्रमिक है, जो इंसान है, उसका जो कार्य है वो मशीन द्वारा होने लगा, तो उसका जो है जो इंसान है उसकी ज़रूरत कम पड़ने लगी, ठीक है। और ज़रूरत कम पड़ने लगी तो इंसान बेरोज़गार होने लगे, बेरोज़गार होने लगे तो वो आर्थिक रूप से समस्या उनको आने लगी। तो इस तरह इसका उत्तर लिखेंगे, रामबाण क्वेश्चन साबित हो सकता है, ध्यान रखेंगे। अगला क्वेश्चन है कि जनसंख्या तथा क्रांति से आप क्या समझते हैं, तो चलिए जानते हैं। जनसंख्या तथा क्रांति परिवर्तन जो है एक दूसरे के पूरक हैं। काली, ठीक है, कार्ली, ठीक, कार्ली एक प्रमुख विद्वान हैं, समाजशास्त्री हैं। इन्होंने कहा है या फिर इनके मतानुसार जिस समय जनसंख्या में अधिक परिवर्तन होते हैं, मतलब जो जनसंख्या होती है, जो लोग बाग रहते हैं, हम सब आप, ठीक है, इसमें जब अधिक परिवर्तन होते हैं तो उसी समय व्यक्तियों में मानसिक अस्थिरता भी सबसे अधिक होती है। यही अस्थिरता क्रांति तथा आर्थिक संकटों का कारण है। ध्यान रखेंगे, जनसंख्या में वृद्धि तथा हास्य से समाज के विभिन्न समूहों को सामाजिक और आर्थिक वृद्धि का हास्य होता है। इस प्रक्रिया में निम्न वर्ग के लोगों को उच्च वर्ग में जाने से रोकने के जितने अधिक उपाय किए जाते हैं उतनी ही क्रांति की संभावना अधिक बढ़ जाती है। ठीक है, और इस सिद्धांत का जो निष्कर्ष है, इस पूरे प्लान का, इस पूरे सिद्धांत का जो निष्कर्ष है, मतलब है यह है कि जनसंख्या में अधिक वृद्धि होने पर, मतलब जब जनसंख्या बढ़ जाती है, ठीक है, पर सभी व्यक्ति आवश्यक सुविधाएँ प्राप्त नहीं कर पाते हैं। मतलब जनसंख्या बढ़ जाती है, भाई जनसंख्या बढ़ेगी तो सिंपल सी बात है जो सुविधाएँ हैं वो हर एक इंसान नहीं मिल पाएगा हर इंसान को। ठीक है, तो वही चीज़ यहाँ बताई गई कि जनसंख्या जब वृद्धि हो जाती, बढ़ जाती है, तो सभी व्यक्ति जो रहते हैं उनकी आवश्यक जो सुविधाएँ हैं उनको प्राप्त कर पाना संभव नहीं हो पाता या फिर प्राप्त नहीं कर पाते हैं। यही कारण है कि एक और लोगों में आंतरिक तनाव उत्पन्न हो जाता है। भाई कोई चीज़ है, अगर वो सुविधा हमको नहीं मिलेगी, कोई बगल में है या फिर कोई अन्य इंसान है, जैसे कि दस लोग हैं, दस लोगों में अगर सात लोगों को सुविधा मिली, तीन लोगों को नहीं मिली, तो उनको समस्या आएगी, उनको तनाव आएगा, ठीक है, आंतरिक तनाव उत्पन्न हो जाएगा। जबकि दूसरी और राजनीतिक संगठनों के प्रति इनके मन में अविश्वास उत्पन्न हो जाएगा। इस प्रकार दोनों ही परिस्थितियाँ क्रांति का कारण बनती हैं। तो इसको हम कहेंगे जनसंख्या तथा क्रांति का कारण। ठीक है, तो इस तरीके के इस तरीके से आप इसका उत्तर लिखेंगे, जो कि एक हेल्पफुल क्वेश्चन साबित हो सकता है एग्जाम के लिए। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सामाजिक आंदोलन के प्रकार बताइए। तो यानी कि समाज सुधार के लिए समाज में कुछ कुरीतियाँ चलती रहती हैं, गंदगी रहती हैं, तो उनको हटाने के लिए भी सामाजिक आंदोलन किए जाते हैं समाज के माध्यम से। और कुछ मान लीजिए कि समाज में इम्प्रूव करना है, कुछ बढ़ाना है, कुछ चीज़ जो होनी चाहिए नहीं है, नहीं होती है, तब उसके लिए समाज के लोगों के द्वारा समाज के सुधार के लिए आंदोलन किए जाते हैं। ठीक है, तो सामाजिक सुधार आंदोलन नीचे है, लेकिन यहाँ पर सामाजिक आंदोलन के प्रकार पूछ रहा है, और जो चीज़ मैंने अभी तक बताई है सामाजिक सुधार के अंतर्गत है। तो प्रकार जान लीजिए। उत्तर लिखेंगे कि सामाजिक आंदोलन जो शोषण तथा अन्याय के विरुद्ध अथवा किसी नई सामाजिक व्यवस्था के निर्माण के लिए होता है, उसे दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला प्रथम समाज सामान्य सामाजिक आंदोलन और द्वितीय विशिष्ट सामाजिक आंदोलन। विशिष्ट सामाजिक आंदोलन को पुनः दो भागों में विभाजित किया जा सकता है। पहला है प्रथम क्रांतिकारी सामाजिक आंदोलन और दूसरा सुधार आंदोलन। इसके अतिरिक्त एक अन्य प्रकार और भी होता है। इसके अतिरिक्त इसका एक अन्य प्रकार और भी होता है, जिसमें धार्मिक आंदोलन तथा शोभनाचार आंदोलन को रखते हैं। तो ये कुछ प्रमुख प्रकार हैं और इनके अंतर्गत सब प्रकार हैं उसके, ठीक है। तो इसके बारे में आपको ज़रूर ध्यान रखना है, अच्छे से पढ़ लीजिएगा, समझ में आ जाएगा, ठीक है। इनमें दोनों में से क्वेश्चन फंस जाएगा। और अभी तक मैंने जो आपको परिभाषा दी वो सामाजिक समाज सुधार जो आंदोलन है उसकी ही दी थी, लेकिन फिर से आंसर के साथ, उत्तर के साथ समझते हैं। सामाजिक सुधार आंदोलन सामाजिक आंदोलन का वह प्रकार है जो सामाजिक व्यवस्था को स्वीकार करते हुए उसके दोषों के निराकरण का प्रयास करता है। मतलब समाज में कुछ दोष आ गए हैं, कुछ समस्याएं आ गई हैं, तो उसको निवारण करने के लिए, उसका उपाय हल ढूँढने के लिए या फिर वो सुधार किया जा सके, उसके लिए हम लोग सामाजिक सुधार आंदोलन करते हैं। और सामाजिक सुधार आंदोलन वह सामाजिक प्रक्रिया है, एक प्रक्रिया भी है सामाजिक सुधार आंदोलन जो एक प्रोसेस है जिसके कारण एक नए सामाजिक संगठन का निर्माण होता है। भाई जब हम कोई चीज़ का आंदोलन करेंगे, किसी चीज़ की पूर्ति की मांग करेंगे, सिंपल सी बात है कि आज नहीं तो काल वो पूर्ति होगी होगी, ठीक है। और इसके कारण एक नए सामाजिक संगठन का निर्माण होगा, ठीक है। और नए मूल्यों के प्रति झुकाव तथा उचित व्यक्तित्व का विकास संभव हो पाता है। जो सुधार आंदोलन को लोग आदर के साथ इसलिए देखते हैं क्योंकि वह वर्तमान सामाजिक व्यवस्था को स्वीकार करते हुए उसे आदर्श प्रारूप देने का प्रयास करना, मतलब उसमें इम्प्रूवमेंट, उसमें अच्छा कितना किया जा सकता है, उसके लिए वो प्रयास करता है, प्रयत्न करता है, ठीक है। उसके बाद इसी में अगला पॉइंट है कि वर्तमान सामाजिक संस्थाएँ भी इस कार्य में सहायक सिद्ध होती हैं, जैसे कि विद्यालय हो गया, मंदिर हो गया, प्रेस हो गया, क्लब हो गया तथा सरकार आदि के माध्यम से सुधार आंदोलन को बल मिलता है, ठीक है। तो इस बात को भी ध्यान रखेंगे, ओके। और ये काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है, इस बार उम्मीद है कि आपके एग्जाम में फंस सकता है, तो ध्यान रखेंगे, ठीक है। सामाजिक सुधार आंदोलन ये अभी तो नहीं किए गए, पहले किए गए हैं कई बार लगातार, ठीक है। और उनसे काफ़ी ज़्यादा सुधार आया है और सुधार आने के कारण ही आज ही आप BA third semester sociology subject में आप इसके बारे में पढ़ रहे हैं, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर अगला पॉइंट है कि सुधार सुधार आंदोलन की यह विशेषता है कि वह जनमत और अपनी और आकर्षित कर लेता है, ठीक है। तो इस प्रकार इसका उत्तर लिखेंगे। और अगला क्वेश्चन इसी में है कि सुधार आंदोलन का उद्देश्य क्या है। कोई चीज़ अगर सामाजिक सुधार आंदोलन हम कर रहे हैं तो उसका उद्देश्य क्या है, उसका मकसद क्या है, तो चलिए जानते हैं इसके बारे में भी। उत्तर लिखेंगे, सुधार आंदोलन सामाजिक समस्याओं के समाधान के लिए प्रारंभ किए जाते हैं। जब भी भाई सुधार आंदोलन किए जाते हैं तो समाज में जो कुरीतियाँ, जो समस्याएँ हैं, जो गड़बड़ चल रहा है, उसका समाधान करने के लिए ये सामाजिक आंदोलन किया जाता है। तो पहला उद्देश्य यही होगा। और प्रमुख सामाजिक समस्याएँ जिनको केंद्र मान कर सुधार आंदोलन प्रारंभ हुए, मतलब कि कुछ समाज की कुछ प्रमुख समस्याएँ हैं, कॉमन प्रॉब्लम है, ठीक है, और इन्हीं को देखते हुए इन्हीं को सुधारने के लिए आंदोलन प्रारंभ हुए हैं। और वे कुछ इस प्रकार के समस्याएँ हैं, जैसे कि बाल विवाह यानी कि बचपन में शादी कर लेना, विधवा विवाह, दहेज जो चलता है आजकल, बहुपत्नी यानी कि बहुत सारी पत्नियों के साथ विवाह करना, विवाह विच्छेद, तलाक जिसको बोलते हैं, ठीक है, अंतर जातीय विवाह, एक जात फिर दूसरे जात में विवाह, नारी शिक्षा की कमी यानी कि महिलाओं को कम पढ़ाई लिखाई के लिए उजागर करना, फिर कम पढ़ाना लिखाना, नारी की परिस्थिति, अस्पृश्यता, वेश्याव्रत, नशाखोरी, क्षेत्रवाद, जातिवाद आदि, ये कुछ कुछ प्रमुख उद्देश्य हैं। इन्हीं की सभी समस्याओं को हल निकालने के लिए, ठीक है, इन समस्याओं को हटाने के लिए जो आती हैं ये सभी, ठीक है, इसलिए सामाजिक आंदोलन किए जाते हैं। यही कुछ प्रमुख उद्देश्य हैं, इनको सुधार करने के लिए, इसका समाधान करने के लिए, ठीक है, ये चीज़ें गलत ना हो, ठीक है, जैसे दहेज चलता, बहुपत्नी विवाह चलता है, सब ना हो, इसलिए ये आंदोलन किए जाते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सामाजिक क्रांति के बारे में बताइए। तो सामाजिक क्रांति के बारे में भी जान लेते हैं। सामाजिक क्रांति से मतलब यानी कि तात्पर्य परंपरा चली आ रही है। सामाजिक क्रांति से तात्पर्य है या फिर मतलब है कि परंपरा में चली आ रही है सामाजिक व्यवस्था में उस मूलभूत परिवर्तन से है। मतलब सामाजिक क्रांति का मतलब पुराने समय से चली आ रही सामाजिक व्यवस्था में उस मूलभूत परिवर्तन से जिसके लिए समाज जागरूक नहीं रहता है, समाज एक्टिव नहीं रहता है, ठीक है, समाज में इम्प्रूवमेंट नहीं हो पाता है। यह परिवर्तन भी इस प्रकार का होता है जिसमें सामाजिक मूल्यों और मान्यताओं का बिना ख्याल किए ही सामाजिक व्यवस्था में परिवर्तन हो जाता है। क्रांति के फलस्वरूप सरकार के रूप में परिवर्तन हो जाता है, समाज में एकता की कमी हो जाती है। भाई समाज में अगर एकता रहे कोई कार्य करने की तो वो समाज जरूर एक न एक दिन अच्छे लेवल पे जाएगा, इम्प्रूवमेंट करेगा, ठीक है, नामी होगा, लोग जानेंगे। अगर समाज एक साथ एकता के साथ नहीं चलेगा, उसमें विच्छेद ही रहेगा, तो वो भी कभी भी ऊपर नहीं उठ सकता, हमेशा वह नीचे रहेगा और कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता। तो इसलिए ज़रूरी है कि हर एक समाज को एकता बना की बना के चलना चाहिए, ठीक है। और सामाजिक अस्त व्यस्तता में वृद्धि हो जाती है, इस वजह से समस्याएँ भी आ जाती हैं, ओके। उसके बाद इसी में लिखेंगे एक और पॉइंट है जो कि एक प्रमुख विद्वान हॉफर है, जो कि एक समाजशास्त्री हैं और प्रमुख विद्वान हैं। इन्होंने सामाजिक क्रांति के बारे में कुछ परिभाषा लिखी, तो सुन लीजिए। इन्होंने सामाजिक क्रांति के बारे में लिखा कि सामाजिक क्रांति वह तीव्र सामाजिक परिवर्तन है, मतलब कि बहुत तेज़ी से वह सामाजिक परिवर्तन है जिसके परिणाम स्वरूप जिसके परिणाम स्वरूप व्यक्तियों को एक दूसरे से समृद्ध रखने वाली राजनीतिक कड़ियाँ टूट जाती हैं, सरकार अस्थायी रूप नहीं रह पाता है और न ही वह कार्यशील सत्ता के रूप में कार्य करती है। समाज की आधारभूत एकता समाप्त हो जाती है, ठीक है। तो इस प्रकार सामाजिक क्रांति के बारे में लिखेंगे। हालांकि हंड्रेड परसेंट कभी नहीं फंसा है क्वेश्चन, कुछ परीक्षाओं में फंसा है, इसलिए इसको हम साठ परसेंट मान के चलते हैं कि आ सकता, बाकी चालीस परसेंट नहीं आ सकता। और जो अगला प्रश्न है ये गारंटी के साथ आएगा ही आएगा, दोनों सामाजिक परिवर्तन के चक्रीय और रेखीय सिद्धांत की परिभाषा प्लस दोनों की परिभाषा तय है, आएगा ही आएगा। तो इसका उत्तर लिखेंगे कि सामाजिक परिवर्तन के चक्रीय सिद्धांत के अनुसार सामाजिक परिवर्तन कभी भी एक विशेष दिशा की ओर नहीं होता है। जब कोई भी परिवर्तन समाज में होता है तो कोई एक दिशा में नहीं होता है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ये होता है चक्रीय सिद्धांत के अंतर्गत। जीवन चक्र के समान इन परिवर्तनों में भी एक चक्रीय प्रवृत्ति देखने को मिलती है। इसके समर्थक प्रमुख स्पेंगलर, सोरोकिन, टायनवी, पेरेटो आदि प्रमुख समाजशास्त्री हैं।
ठीक है, इस बात को इन्होंने स्वीकारा है चक्रीय सिद्धांत के अंतर्गत। और वहीं पर रेखीय सिद्धांत है, इसमें रेखीय सिद्धांत इस मान्यता पर आधारित है कि सामाजिक परिवर्तन की प्रवृत्ति एक ही दिशा में आगे की ओर बढ़ने की होती, मतलब कि ये एक ही दिशा में बढ़ती हैं। जो पहला है वो सभी दिशाओं में होता है और ये जो है रेखीय सिद्धांत, रेखीय जो सिद्धांत है ये जो है वो एक ही दिशा में आगे की ओर बढ़ने की होती है। और रेखीय सिद्धांतों के प्रतिपादन में प्रमुख विद्वान काम्ट हैं, मार्क्स हैं, वेबलिन हैं, स्पेंसर हैं तथा हॉब्स हाउस हैं, जिन्होंने इस क्षेत्र में अपना महत्वपूर्ण योगदान दिया। तो इस प्रकार लिखेंगे दोनों के बारे में, हालांकि महत्वपूर्ण प्रश्न है। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, हम क्वेश्चन कवर करेंगे, ज़्यादा नहीं जाएं क्योंकि वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो। और जो जो मैंने क्वेश्चन बताए हैं इनमें से तीन से चार क्वेश्चन आप लोगों के एग्जाम में ज़रूर फंस सकते हैं और ज़रूर एक दो बार वीडियो देख लीजिएगा ताकि आपको जो भी क्वेश्चन छूट के मतलब कि कम समझ में आए तो वो आपको अच्छे समझ में आ जाए, तो दो तीन बार वीडियो ज़रूर देख लीजिए। बाकी हमारी जल्दी और भी क्वेश्चन आंसर की वीडियो हर सब्जेक्ट की चलती हैं, एग्जाम नज़दीक आए नज़दीक आएंगे तो वहाँ संग्राम वीडियो भी चलेगी और आपकी पूरी तैयारी कराई जाएगी। और इन सभी क्वेश्चन आंसर को आपको पीडीएफ के रूप में चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम व्हाट्सएप से ज्वाइन हो सकते हैं और आपको हमारी वेबसाइट पर भी ये सब क्वेश्चन आंसर मिल जाएंगे। इसका लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है और उस वेबसाइट का नाम है डियर स्टूडेंट, ठीक है, डियर स्टूडेंट डॉट इन, इस वेबसाइट पे आपको मिल जाएंगे। ठीक है, चलिए मिलते हैं एक और नए वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।